नमस्ते दोस्तों, आज हम चने की दाल के पराठा बनाएँगे, बिना इसको पीसे ही बनाएँगे। बहुत अच्छे से बन जाते हैं, बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएँगे। उसके लिए चने की दाल को भिगो देना है, दो घंटा पहले अच्छे से फूल जाएगी तब बनाना है। अब एक कुकर ले लेना है, दाल को अच्छे से धो लेना है। अब इसमें जीरा डाल देना है, अजवाइन डाल देना है, हींग और हरी मिर्ची, लहसुन डाल देना है, अदरक भी कद्दूकस करके डाल देना है, क्योंकि ऐसे पकती नहीं है अदरक, फूटती भी नहीं है। इस तरह से घिस देना है। अब लहसुन को पका लेना है। ये पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं, बिना पीसे ही दाल बहुत अच्छे से पराठे बन जाते हैं। अब इसमें दाल डाल देना है। ये चने की दाल है, भीगी हुई डालना है, फुला देना है दो घंटा पहले तो अच्छे से फूल जाती है। अब चला देना है दाल को। अब इसमें मसाले डाल देना है, जैसे लाल मिर्च, हल्दी, नमक, धनिया और गरम मसाला। अच्छे से मिक्स कर देना है। अब पानी डाल देना है। पानी बहुत नहीं डालना, बस दाल फूलनी चाहिए। दाल के ऊपर ही पानी रहे, ऊपर तक ना जाए। देखिए बस इतना पानी रखना है। इतने में ही दाल बहुत अच्छे से पक जाती है। बहुत गीली भी नहीं रहती, बहुत सूखी भी नहीं रहती है। छः सात सीटी लगा देना है, अच्छे से पक जाएगी। अब गेहूँ का आटा ले लेना, अजवाइन डाल देना है क्रश करके और नमक डाल देना है। थोड़ा सा तेल डाल देना है। इससे बहुत बढ़िया पराठा बनते हैं। अच्छे से मिक्स कर देना है और गीला आटा गूँथना है। कड़ा नहीं गूँथना है, नहीं पराठा भरते नहीं बनता है, फट जाता है। नरम गूँथना है। और ये पराठे बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं, क्योंकि इसको पीसने का झंझट ख़त्म हो जाता है। बहुत आसानी से दाल गल जाती है। दाल भी पक रही है बगल में। अब इसको उतार लेना है। छः सात सीटी में ही पक जाती है। अगर ना पके दोबारा चढ़ा देना है। अब ठंडा कर लेना कुकर को। देखिए पानी पूरा सूख चुका है और दाल भी अच्छे से गल गई है। बस इसी तरह से मैश कर देना है कलछी से ही, अच्छे से मैश हो जाती है, फूट जाती है। अगर गीली लगे तो इसको पका देना है, थोड़ी देर चढ़ा देना है। तो पानी भी ज़्यादा होगा तो सूख जाएगा। अभी हल्की सी गीली लग रही है तो थोड़ी देर चढ़ा देना दो मिनट के लिए, पानी सूख जाएगा। अब इसमें हरी धनिया पत्ती डाल देना है। अब परफेक्ट दाल हो चुकी है। अभी ये गीली लग रही है, लेकिन जैसे ही ठंडी होगी सूख जाएगा पानी, टाइट हो जाएगी, भरने वाली हो जाएगी दाल। देखिए पीसना भी नहीं पड़ता इस तरह से बनाएंगे तो। अब पराठे बना लेना है।
अपने हिसाब से पराठे बना सकते हैं, छोटे बड़े मीडियम आकार के ही पराठे बनाएंगे। अब लोई को काट के इस तरह से बढ़ा देना है। अब इसको भर देना है, सील कर देना है। अब परथन लगा के बेल लेना है। ये पराठे दही अचार के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और हेल्दी भी रहते हैं पराठे। इनकी कचौड़ी भी बना सकते हैं। अभी दाल गरम है तो थोड़ा सा फट रहा है पराठा। अब दूसरा भी पराठा बेल के रख लेना है। ऐसे ही सारे पराठे सेंक लेना और गरम गरम ही परस देना है, क्योंकि गरम गरम पराठे अच्छे लगते हैं। सरसों के तेल में ही पराठे बनाए हैं, घी में भी बना सकते हैं। जो भी तेल खाते हैं उसमें बना लीजिए, बहुत अच्छे लगते हैं पराठे। जब सब्जी ना हो तो ये पराठे ज़रूर बनाइए, बहुत अच्छे लगते हैं। अब अचार के साथ सर्व किया है। आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं पराठे और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। इनको कहीं कहीं dalbhari भी कहा जाता है, हम लोग इनको बढ़ाई कहते हैं। बहुत अच्छे लगते हैं पराठे।